आपका हमारे चैनल Healthy Lifestyle में स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। लेसिक आई सर्जरी क्या है, जानें इसके फायदे और नुकसान। लेसिक आई सर्जरी आंखों से चश्मा हटाने के लिए की जाती है, इसलिए अगर आप भी एक से दस पावर का चश्मा पहने हैं तो यह सर्जरी करा सकते हैं और अपनी आंखों पे से चश्मा हटा सकते हैं। लेकिन सर्जरी करवाने से पहले अपने कॉर्निया की थिकनेस की जांच जरूर करा लें, क्योंकि कॉर्निया की थिकनेस ज़्यादा होने पर ही यह सर्जरी सही रहती है। जिनकी ज़्यादा थिकनेस होगी उतना ही अच्छा रहता है इसके लिए। क्या लेसिक आई सर्जरी आपके लिए सही है? लेसिक आई सर्जरी सभी के लिए सही नहीं रहती, इसलिए इसे कराने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें और करवाने से पहले इन चीज़ों का ध्यान जरूर रखें। अगर बहुत ही पतली कॉर्निया है तो इसे न कराएं। गर्भवती महिला हो या फिर स्तनपान करा रही हो तो इसे न कराएं। गंभीर सूखी आंखों की बीमारी होने पर भी यह नहीं किया जा सकता। उच्च स्तरीय अपवर्तक दोष होने पर भी इसे न कराएं। लेसिक आई सर्जरी का procedure क्या है? लेसिक प्रक्रिया शुरू करने से पहले आंखों में कुछ खास दवाई डाल दी जाती है, जिससे कि आंखें सुन्न हो जाती है और ऑपरेशन करने में आसानी होती है। पलकों को झपकने से रोकने के लिए एक खास तरह का उपकरण का प्रयोग किया जाता है ताकि सारी प्रक्रिया अच्छे से हो सके। एक माइक्रो सर्जिकल सर्जिकल मशीन के प्रयोग से कॉर्निया में एक फ्लैप बनाया जाता है और इस फ्लैप को उठाकर वापस पीछे लुढ़का दिया जाता है। अब एक एक्सीमेर लेजर की मदद से आंखों को सही से माप लिया जाता है और इसे लेजर मशीन से सही से आंखों के ऊपर फिट हो जाते हो जाती है। अब जिनकी नज़दीक की नज़र कमज़ोर है उनका थोड़ा कॉर्निया चपटा कर दिया जाता है और जिनकी दूर की नज़र कमज़ोर होती है उनको कॉर्निया उनका कॉर्निया ऊंचा उठा दिया जाता है। अगर कॉर्निया का आकार बढ़ गया है तो उसे भी सही किया जाता है। यह सारा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद कॉर्निया फ्लैप सही स्थिति में वापस कर दिया जाता है और यह पाँच मिनट के अंदर दोबारा चिपक जाता है। लेसिक आई सर्जरी के फ़ायदे। इस पूरी प्रक्रिया में 30 मिनट से भी कम समय लगता है और आपकी देखने की समस्या ख़त्म हो जाती है और आप सही से चीज़ों को देख पाते हैं। इसमें दर्द बहुत ही कम होता है और बिना कोई टाँका लगाए यह प्रक्रिया पूरी हो जाती है। ठीक होने में बहुत ही कम समय लगता है और कुछ ही दिनों में आप पहले की तरह काम करने लगते हैं। लेसिक आई सर्जरी के नुकसान। इससे आंखों में संक्रमण होने का डर रहता है। कुछ मामलों में दृष्टि की कमी आ जाती है या फिर दृष्टि पूरी तरह से चली भी जाती है।
कभी-कभी डबल दृष्टि या छेद, चमकदार रोशनी और चारों तरफ चमक का अनुभव होना आदि भी हो सकते हैं। इसलिए ऐसी कोई भी दिक्कत होने पर तुरंत डॉक्टर से बात करें। आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। Healthy Lifestyle. धन्यवाद।